1857 की क्रांती की तयारियां जासी में भी शुरू हो गई थी जासी की जनता अपनी रानी लक्ष्मी बाई के साथ हुए अन्याय और अपमान पूर्ण वहवार का बदला लेने के लिए बेचैन थी रानी महल में हर रोज गुप्त सभाई मंत्रणाय हो रही थी आखिर चार जून 1857 को जासी में बारा नंबर देसी पल्टन के हवलदार गुर्बक्ष सिंग ने विद्रो की तलवार निकाल ली क्रांतिकारी सेना ने तोब खाने और खजाने पर कबजा कर लिया इसके बाद रानी लक्ष्मी भाई हथियारों से लैस होकर निकल पड़ी और उन्होंने क्रांतिकारी सेना का नित्रित्व संभाल लिया जहासी में चारों ओर विद्रोही सेना फैल गई और अंग्रेजों के हाथ से सक्ता छीन ली गई शात जून को करान्तिकारी सेना ने जहासी के कले पर हमला किया इस हमले का नित्रिद्व कर रहे थे रिसालदार काले खां और तेसीलदार मुहम्मद हुसेन कले के अंदर मौजूद हिंदुस्तानी सिपाईयों ने भी विद्रोह कर दिया कले के भीतर और बाहर संघर्ष शुरू हो चुका था आठ जून को रिसालदार काले खां के हुक्म से कले के अंदर मौजूद सरसट अंग्रेज पुरुष स्त्रियों और बच्चों को मौत के घाट उतार दिया गया अंग्रेज इतिहासकार स्वैम मानते हैं केस हत्याकांड में रानी लक्ष्मी भाई का कोई हाथ नहीं था और नहीं उन्होंने इसकी इजाज़त दी थी आठ जून 1857 को जहासी कंपनी सरकार के चंगुल से मुक्त हो गई गदी का उत्राधिकारी दामोदर्राव चूंकि बालिख नहीं था इसलिए रानी लक्ष्मी भाई ने जहासी का शासन संभाला जहासी में जगे जगे घोशना की गई खलक खुदा का मुल्क बादशाह का हुक्म रानी लक्ष्मी भाई का रानी लक्ष्मी भाई ने बड़ी सूझ पूझ और समश्तारी से शासन संभाला वो दर्बार में एक विशेश कक्ष में बैठती थी उस कक्ष के बाहर सोने के काम की चिके पड़ी रहती थी द्वार के बाहर दो द्वार पाल चुस्त पोशाकों में खड़े रहते दीवान लक्ष्मन राव राज्य के आवशक कागस पेश करते और रानी उस पर अपना निर्नय सुनाती रानी लक्ष्मी बाई की पोशाक भी पुरुशों जैसी हो गई थी वो पाजामा और गहरे नीले रंग का कोट पहनती थी टोपी पर एक सुन्दर पगड़ी बंदी रहती थी कमर में जरी के काम का दुपट्टा बंधा होता और उसमें एक तलवार लटकती रहती उसके साथ ही दमिश्क की बनी नकाशीदार चांदी मड़ी पिस्टॉल भी लटकती रहती थी जासी के किले पर अब स्वाधीनता का हरा जंडा लहराने लगा था राने लक्ष्मी बाई ये भी जानती थी कि उन्हें जासी की आजादी की रक्षा के लिए हर वक्त तयार रहना चाहिए वो सेना तयार करने लगी लोगों को युद्ध का प्रशिक्षन दिया जाने लगा पुरुशों के साथ साथ कई स्त्रियां भी युद्ध कला और शस्त्र संचालन की कला सीखने लगी इनमें रानी की दो सहेलिया सुन्दर और मुंदर भी थी रानी ने क्रांती कारी सिपाहियों के नेताओं से भी संपर्ख बनाए रखा और उनकी खबरें प्राप्त करती रहें उधर अवत में भी क्रांती की पूरी तयारिया थी इतिहासकार लिखते हैं कि क्रांती की तैयारियां जितनी अच्छी आवद में थी उतनी देश में कहीं नहीं थी हजारों मौलवी और हजारों पंडित स्वाधीनता के युद्ध के प्रचार में लगे हुए थे वो एक-एक बैरत में जाकर सिपाहियों से बाचीत करते हर गाओं गली महले में जाकर पंडित जी और मौलवी सहब आजादी की लड़ाई के लिए जनता को तैयार कर रहे थे लखनव में 13 मई को मेरट की क्रांती की और 14 मई को दिल्ली की क्रांती की खबरें आई सर हेंडरी लॉरेंस लखनव में पूरे अवत का कमिशनर था उसने क्रांती की खबरें मिलते ही मुकाबले की तैयारी शुरू कर दी लखनव में रहने वाले अंग्रेज परिवारों की सुरक्षा के लिए उसने लखनव के पास मच्छ भवन में और रेजिदेंसी में किलेबंदी शुरू कर दी ताकि जरूरत पढ़ने पर सभी अंग्रेज और उनके परिवार वहां शरण ले सकें अंग्रेज महिलाओं और बच्चों को तो वहां पहले ही पहुचा दिया गया था 30 मई 1857 की रात ठीक 9 बजे तोप छूटी क्रांती आरंप होने का यही संकेत था 71 नंबर की पल्टन सबसे पहले बंदू के लेकर निकल आई उसने अंग्रेजों के बंगले चलाए और जो भी अंग्रेज मिले उन्हें मार दिया गया झाल